Discovery of cathode ray by J J Thomson. Sir J J Thomson ने CATHODE ray की डिस्कवरी के लिए एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया, जिसमें उन्होंने एक ट्रांसपेरेंट ग्लास ट्यूब लिया जिसका एक ही ओपन एंड था। इस ट्यूब को कई नामों से जाना गया। सबसे पहले इसको क्रुक्स ट्यूब बोला गया, क्योंकि विलियम्स क्रुक ये जानने वाले ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने ये जाना कि गैसेस से भी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो सकती है, बशर्ते गैस का प्रेशर बहुत ही ज़्यादा लो होना चाहिए और हमारे कंडक्टिंग इलेक्ट्रिसिटी का पोटेंशियल डिफरेंस बहुत ही ज़्यादा हाई होना चाहिए। इस ट्यूब का दूसरा नाम डिस्चार्ज ट्यूब था, क्योंकि गैसेस से इलेक्ट्रिसिटी का पास होना और गैसेस में ग्लोइंग इफेक्ट क्रिएट करना इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज होता है, और ये ट्यूब CATHODE ray एक्सपेरिमेंट में कुछ ऐसा ही काम कर रहा था, इसलिए इसका नाम डिस्चार्ज ट्यूब भी रखा गया। और कुछ लोग इसे वैक्यूम ट्यूब भी बोलते थे, क्योंकि इसका जो सिंगल ओपन एंड था वो वैक्यूम पंप से जुड़ा हुआ था, ताकि इसके अंदर के एयर का प्रेशर जो है काफ़ी ज़्यादा कम किया जा सके। तो ये थी ट्यूब की बात। इसके बाद उन्होंने क्या किया, इस ट्यूब में दोनों तरफ मेटेलिक प्लेट्स लगाए। एक तरफ के प्लेट्स को CATHODE बोला गया, जिसको निगेटिव टर्मिनल से, बैटरी के निगेटिव टर्मिनल से जोड़ा गया, और दूसरी तरफ के प्लेट को एनोड बोला गया और उसे पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ा गया। यहाँ पे इस एक्सपेरिमेंट में एक हाई वोल्टेज बैटरी का J.J. Thomson ने यूज किया, जिसका पोटेंशियल डिफरेंस नियरली 10,000 वोल्ट था। अब जैसे ही इस एक्सपेरिमेंट को स्विच ऑन किया गया, जैसे ही स्विच ऑन किया गया, देखा गया कि कुछ इनविजिबल रेज यहाँ पे फील में आई केवल। अभी, अ, ये चूँकि इनविजिबल रे हैं तो ये उन्हें पता नहीं लगा कि वाकई में यहाँ कुछ रेज हैं, बट ग्लास में जो ग्लोइंग इफेक्ट क्रिएट होने लगा उससे सर J.J. Thomson ने एक कंक्लूज़न निकाला। कंक्लूज़न ये था कि हमारे CATHODE ray ट्यूब में कुछ तो है ऐसा, कुछ ऐसी रेज हैं जो कि ग्लोइंग इफेक्ट क्रिएट कर रही हैं। तो अभी तो ये केवल कंक्लूज़न था और उसमें मे भी लिखा हुआ है इन्होंने, क्योंकि ये श्योरिटी नहीं थी कि उसमें कुछ रे ट्रैवल कर ही रही हैं। तो इसको श्योरिटी, इसको श्योर करने के लिए उन्होंने कुछ और भी एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किए। इस वक्त क्या किया उन्होंने, एनोड को परफोरेट कर दिया, एनोड में छोटे-छोटे छेद बना दिए और एनोड के पीछे जेड एन एस की कोटिंग लगा दी उन्होंने।
ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि अगर वाकई में ऐसे रेज होंगे, अगर कोई ऐसे रेज होंगे जो CATHODE से एनोड की तरफ आ रहे होंगे, तो वो जेड एन एस से स्ट्रक करके उस पर ग्लोइंग इफेक्ट क्रिएट करे, डिफरेंट कलर की ग्लोइंग इफेक्ट क्रिएट करे, ताकि उन्हें पता लगे कि हाँ वाकई में कुछ रेज हैं। तो अब जबकि इस एक्सपेरिमेंट को स्विच ऑन किया गया, तब देखा गया कि ग्लोइंग इफेक्ट तो ट्यूब में पहले से ही था, बट हमारे जेड एन एस पे एक ग्लोइंग फ्लोरेसेंस इफेक्ट भी आ गया, जिससे कि ये बात तो श्योर हो गई कि इसमें CATHODE से एनोड की तरफ एक रे ट्रैवल कर रही है। तो फाइनल कंक्लूजन ये निकाला गया कि CATHODE से एनोड की तरफ एक इनविजिबल रे ट्रेवल कर रही है, जिसको नाम दिया गया electron कैरियर रेज और CATHODE ray भी बोला गया। अब गाइस चलिए देखते हैं कि आखिर में हम इस रे को electron कैरियर ray क्यों बोलें, क्या ये सच में electron कैरी करते हैं या फिर नहीं। उस वक्त electron की डिस्कवरी नहीं हुई थी गाइस, ये बात ध्यान दीजिएगा। केवल सर जॉन डाल्टन ने ये बात बताया था कि atom is the constituent particle of matter, बस इतना ही बात पता था। एटम के हम कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स के बारे में, electron, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन के बारे में कुछ भी नहीं पता था। सर J.J Thomson के इसी CATHODE ray experiment से हमें एग्जिस्टेंस ऑफ electron पता लगा। तो चलिए गाइस देखते हैं। अब आपको ये बात तो पता है जॉन डाल्टन की थ्योरी के मुताबिक, पोस्टुलेट्स के मुताबिक, कि सभी मैटर जो है एटम से मिलके बने होते हैं। गाइस एटम से मिलके बने होते हैं। और एटम जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, एटम में न्यूक्लियस होगा, electron होगा। आज मॉडर्न थ्योरी ये जानती है ये बात। और मॉडर्न थ्योरी से अगर हम इस एक्सपेरिमेंट को एक्सप्लेन करें तो कुछ ऐसा होगा। मेटेलिक प्लेट्स में अपने अलग-अलग एटम्स थे, CATHODE पे भी सेम, सेम मेटेलिक प्लेट था इसलिए उसमें भी सेम एटम थे, और एनोड प्लेट में भी सेम एटम थे। जैसे ही स्विच ऑन किया गया कनेक्शन का, तो क्या हुआ, एनोड, एनोड के electron जो हैं हाई पोटेंशियल की वजह से किक आउट होने लगे, एनोड के एटम्स के electron किक आउट होने लगे और वो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ बढ़ने लगे, बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ बढ़ने लगे। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं एनोड का जो एटम है वो electron डेफिशिएंट हो चुका है। Electron डेफिशिएंट हो जाने की वजह से वो CATHODE पे जो एटम था उसके इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करने लगा, CATHODE के इलेक्ट्रॉन्स को क्या करने लगा, अट्रैक्ट करने लगा, ताकि वो अपनी electron डेफिशिएंसी को दूर कर सके। तो ये अब क्या करने लगा, CATHODE के एटम्स के इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करने लगा अपनी डेफिशिएंसी, electron डेफिशिएंसी दूर करने के लिए। और जैसे ही ऐसा हुआ, तो ये जो पॉजिटिव टर्मिनल तक electron आ रहा था वो अब CATHODE की तरफ बढ़ने लगा, निगेटिव टर्मिनल से निकलते हुए CATHODE की तरफ बढ़ने लगा, क्योंकि जब CATHODE के electron एनोड द्वारा अट्रैक्ट किए जा रहे थे तब CATHODE भी electron डेफिशिएंट हो जा रहा था। तो इस उसकी electron डेफिशिएंसी दूर करने के लिए बैटरी के निगेटिव टर्मिनल से रिजर्व्ड electron निकले और CATHODE के प्लेट की तरफ गए और हमारा एक्सपेरिमेंट तो सेम रहा। अब यहाँ आप देख सकते हैं कि जो CATHODE से एनोड की तरफ जो electron अट्रैक्ट हो रहे हैं वही हमारा cathode ray फॉर्मेशन हो रहा है। Electron एक रे के फॉर्म में एनोड की तरफ जा रहे हैं। तो गाइस ये थी हमारी पूरी एक्सपेरिमेंट, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी और हमारे अगले वीडियो ज़रूर देखिएगा discovery of electron और discovery of anode ray के भी बारे में। और अभी तो कैरेक्टरिस्टिक ऑफ cathode ray हमें पढ़ना ही है। Thank you guys.